हेलो स्टूडेंट, जिस तरीके से आपका एग्ज़ाम जितना पास आता है आपको डर लगता है, उससे ज़्यादा मुझे लगता है कि भैया मैं क्या करूं आप लोगों के लिए कि कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें कर लें। तो सर मैं बात करूंगा, बच्चे दो तरीके के हैं और ये वीडियो बीकॉम ऑनर्स के लिए है, सेमेस्टर पाँच के लिए। अब कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनके पास सिर्फ financial management जो कि कंपलसरी है ही है, तो ये वीडियो सिर्फ financial management जिसके पास है उनके लिए है, जिनके पास सिर्फ financial management यानी मैनेजमेंट अकाउंट उसने नहीं लिया है, वो इस हिसाब से स्ट्रेटेजी बनाएंगे। तो सर हमारे पास अगेन क्या क्या पढ़ना चाहिए, सबसे पहले बता दीजिए क्या पढ़ें। तो नंबर वन पे आपको पढ़ना है सर लीवरेज। सर आपके पास बचा कितने दिन है? सिर्फ और सिर्फ सेवन डेज। लीवरेज पढ़ना है, वन डे में खत्म करना है सर। सर पढ़ने का क्या तरीका होगा, वन डे में तो खत्म कर लेंगे। आपको कॉन्सेप्ट जो एप्लीकेशन पे है वो तो स्टार वाले वीडियो देख के फटाफट कॉन्सेप्ट खत्म करें। जो यूट्यूब पे है जितना मैक्सिमम कोशिश होकर जिन्होंने कर लिया उनके लिए कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, जिन बच्चों शुरू से पढ़ रहे हैं उनके लिए भी ये वीडियो है रिवीजन के पर्पस के लिए। वन डे में खत, खत्म करिए सर, ये मैक्सिमम फोर आवर लेगा, चार घंटे चैप्टर लेगा ही लेगा खत्म करने में। लेक्चर देखोगे, प्रैक्टिस करोगे, बड़े छोटे छोटे से कॉन्सेप्ट है। सर नंबर दो पे क्या करें? सर नंबर दो पे उठाइए कॉस्ट ऑफ कैपिटल। सर कितने दिन में? सर ज्यादा टाइम तो है नहीं, आप वन एंड वन हाफ, या मैं तो कहता हूं ये तो छोटा सा ही चैप्टर है सर, वन डे लीजिए, फाइव आवर्स लग जाएंगे और मे भी उससे कम लगे। नंबर थ्री पे सर कौन सा चैप्टर लेना है हमें? नंबर थ्री पे लीजिए आप डिविडेंड। सर बहुत simple chapter, one day. One day में कितना टाइम स्पेंड करना है sir? Maximum five hour, maximum चार, तीन से चार घंटे में हो जाता है ये चैप्टर मैक्सिमम। नंबर चार पे सर क्या करना है? नंबर चार पे आपको करना है, इसी के साथ एक हेल्पिंग चैप्टर है हमारा, वो है वैल्यू ऑफ फर्म। या मैं इसका एक बार ऑर्डर चेंज कर देता हूं आपके लिए। ऑर्डर क्या चेंज करना है सर? यहां पे ऑर्डर, यहां पे ऑर्डर मैं ये करता हूं कि यहां के लिए इसको मैं कर देता हूं, एक मिनट, इसको मैं कर देता हूं कितने पे, इसको मैं कर देता हूं तीन पे, और नहीं इसको चार पे कर देते हैं, इसको तीन पे कर देते हैं।
इसमें कितना दिन लेना है सर? वन डे और एक दिन से कम ही लगेगा। नंबर पांच, नंबर पांच पे आपको करना है वर्किंग कैपिटल, और सर नंबर छह पे करना है आपको ऑपरेटिंग साइकिल। ये दोनों चैप्टर वन डे में हो जाएगा। आपके कितने हो गए? एक दिन, दो, तीन, चार, पांच, अभी भी दो दिन बाकी है, अभी भी आपके पास टाइम बचता है। तो नंबर सेवन पे आप उठाएंगे कैपिटल बजटिंग, ये आपका दो दिन पूरा ले जाएगा। बाकी चैप्टर जो कम प्रोबेबिलिटी है आने का, मैं उसके हिसाब से बता रहा हूं। तो यहां पे देखा जाए तो अगर ये सारा चैप्टर कर लेते हैं तो आपके कितने नंबर आ जाएंगे चार से पांच दिन में? सर ये चैप्टर है पंद्रह नंबर का, आएगा ही आएगा, कर लोगे तो। इसमें से पंद्रह नंबर का प्रोबेबिलिटी है आने का। वैल्यू ऑफ फर्म में और आपका कॉस्ट ऑफ कैपिटल, लीवरेज, इन तीनों को मिला दो तो पंद्रह नंबर का सवाल आएगा। सर डिविडेंड में से तो पक्का पंद्रह नंबर का सवाल आना है, तो कितने हो गए? पंद्रह, तीस और साठ। और एक चैप्टर नंबर वन है आपका थ्योरी का, वो तो आप पढ़ के जाओगे ही पंद्रह। तो इस तरीके से आपका पूरा का पूरा सेवेंटी फाइव का रिवाइज हो जा सक-, जाएगा। ये मैक्सिमम एक्सपेक्टेड चैप्टर मैं बता रहा हूं जो कि आपके एग्जाम में आएंगे। क्या क्या सर आपने छोड़ दिया? मैंने छोड़ दिया टाइम वैल्यू ऑफ मनी। एक दिन का चैप्टर आपको अगर आता है तो बढ़िया है, आपने मैथ्स में पढ़ा होगा, मैथमेटिक ऑफ फाइनेंस में वो कर रखा होगा तो उसी के अकॉर्डिंग है। और क्या छोड़ दिया सर आपने? ईबीआईटी बहुत रेयर पूछा जाता है, अगर इसमें करेंगे तो इंडिफरेंस पॉइंट करना है, सिर्फ इंडिफरेंस पॉइंट वाला। नंबर तीन पे क्या छोड़ दिया सर? रिसीवेबल मैनेजमेंट, एक सवाल जरूर देख के चले जाइए। नंबर चार पे sir cash budget, cash budget बहुत कम पूछा जाता है। नंबर पांच पे ईओक्यू तो मैंने आज तक देखा नहीं कि आया हो ईओक्यू, ये चैप्टर छोड़ दिए जो कि बहुत रेयर है, इसमें से थ्योरी पूछे जाने के चांसेस हैं। तो होपफुली आपको financial management का पूरा प्लान पता चल गया होगा। सात दिन बाद एग्जाम है आपके, मैंने कोशिश करी है कि छह से सात दिन में आपके खत्म हो जाए। इसी के अकॉर्डिंग चैप्टर करिए। जो बच्चे यूट्यूब पे हैं पहले से कर रहे हैं उनको कोई दिक्कत नहीं होगी। जिन बच्चों को प्रॉब्लम है और लगता है कि सर अभी तक कुछ नहीं पढ़ा, तो उनका एक ही तरीका है सर, वो स्टार या फिर बहुत कम वीडियो देखने होंगे और जल्दी करना होगा। तो मैंने एप्लीकेशन पे नोट्स वगैरह सब कुछ है एप्लीकेशन पे, इसके लिए मैं फिर से अगेन कहना चाहूंगा जो बच्चे नए हैं वो स्टार बने हुए वीडियो को देखें और जल्दी से जल्दी गाइडेंस मैं डेली बेसिस पे उस पर वॉइस एसएमएस भेज रहा हूं कि आज ये चैप्टर खत्म करो ये। और रेगुलर टेस्ट भी हो रहा है सर, टेस्ट हो रहा है आपका, चाहे यूट्यूब का बच्चा हो चाहे एप्लीकेशन का बच्चा हो, टेस्ट जो हो रहा है वो रात में मैं ले रहा हूँ एट थर्टी, और मैं कोशिश कर रहा हूँ कि अब रेगुलर टेस्ट स्टार्ट कर दूं, छह से सात दिन तो बचे ही हैं। कल जो हमारा चैप्टर स्टार्ट होगा कैपिटल बजटिंग फुल रिवीजन कराया जाएगा। जो बच्चे एप्लीकेशन पे लाइव है उसे यूट्यूब पे भी डाला जाएगा, लेकिन बाद में डलेगा थोड़ा एक कन्वर्ट होने के बाद। तो इसके हिसाब से सर आपके एप्लीकेशन पे लाइव क्लास जो चलेगी उसकी प्राइस क्या रहेगी, नीचे मैं कस्टमर केयर का नंबर दे देता हूँ। नॉमिनल प्राइस होगा, नॉमिनल का फिर मैं बोलूंगा कोई डेफिनेशन नहीं है, सौ रुपए भी नॉमिनल है और हजार रुपए भी नॉमिनल है। आप वहां पे बात करिए, जिसकी कोई फाइनेंशियल प्रॉब्लम है उनसे डिस्कस करिए। छह से सात दिन बचा है, जिसको लेना है जो प्राइस होगा हमारे जो सेल्स टीम है कस्टमर केयर पे नंबर, वो आपको पूरे की पूरी तरीके से गाइड कर देंगे। साल बर्बाद मत कर लीजिएगा, बस आपके पास पांच दिन, अगर पांच दिन आपने आलस दिखाया आपका साल गया। ये पेपर फिर अगले साल होगा दो हज़ार तेईस में जाके, इस बात का ध्यान रखिएगा। ना तो आप एमबीए का एग्जाम भर पाएंगे कोई, ना तो बीएड के एग्जाम भर पाएंगे। जब ग्रेजुएट ही नहीं हो तो कोई एग्जाम कहां से भरोगे। तो ये ध्यान रखना, नॉमिनल कॉस्ट की वजह से अपना पूरा साल खराब मत कर लेना। तो बस एक छोटी सी जानकारी दे, इसी के हिसाब से करें। अपने दोस्तों को शेयर करें, कमेंट करें, लाइक करें। अगर कोई डाउट है तो कमेंट में आप पूछ सकते हैं। सारी डिटेल मैंने पिंग भी कर दिया और डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। Thank you so much. मिलते हैं हम इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो में। अगली वीडियो जो मैं लेके आऊंगा, जिनके पास मैनेजमेंट अकाउंट है, दोनों सब्जेक्ट को कैसे लेके चला जाए इसके लिए होगा। Thank you so much.